सब्सक्राइब किजए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बट्टं को दबाईए और उसे दिबाने के बाद बैल आइकन के बट्टं को दबाईए ताकि आने वाले नए वीडियोज की अपड़ शैपको रेगुलरली मिलती रहे सावन है और उपर से बड़ा गुरुवार अधुत से योग बना हुआ है धेर सारे सूभ योगों के साथ ये गुरुवार आया है तो सबसे पहले हम बात करते हैं अगर आपका बिवाह नहीं हो पा रहा है तब आप गुरुवार के दिन से ये उपाय सुरू करें और कम से कम 40 इनों तक या फिर 27 दिनों तक लगातार कीजीगा नहाने के पानी में शाठ चुटकी हल्दी डालकर नहाइए और रोज नहाने के बाद हल्दी थोरे से भगवान स्री कृष्णी के चर्णों में लगाने के बाद खुद को तिलग करें, माथे पे, कंड़ पे या फिर कलाई में, ऐसा करने से आपका ब्रैस्पति मजबूत होता है और विभा के योग बनने लगते हैं जीवन में धन की परिशानी हो, तब हल्दी की साथ गाठें पीले रंग के कपड़े में रखें और थोरे से अक्षत, नारियल, एक सुपाडी और दो-चार सिक्के रख लें और उस रुमाल को अच्छे से बांध कर अपने तिजोरी में रख दें धन संपदा बनी रहेगी, बरकत होती रहेगी अब हम आपको एक और उपाए बताएंगे अब हम बता दें, चुकि गुरुवार का दिन है, बहुत सुब्योग बन रहे हैं, तो आप क्या करेंगे? हल्दी और थोरे से अक्छत को, सबसे पहले तो आप अक्छत लें थोरा सा पानी में भीगो दें, इसे मिक्सी में गढ़ा सा इसका पेस्ट बनाएं अब इसमें पॉडर हल्दी, पीली हल्दी मिलाकर, अपने मुख्य द्वार के चौकट पर ठीक बीचों बीच उपर में ओम लिखे या फिर आप चाहें तो दोनों साइड स्वस्तिक भी बना सकते हैं बुरी आत्माओं से, नजर दोस से, तांत्री किरियाओं से, टोने टोटकोए से बचे रहेंगे सुरक्षित और सिब जी की भी किरपा मिलती रहेंगी मालक्षमी भी परसंड रहेंगी, तमाम तरह के दोसों से सुरक्षित बने रहेंगे वास्तु दोस भी दूर हो जाएगा तो दोस्तों इन में से कोई भी उपाई जो आपको लगे सही है वो उपाई जरूर करें